जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Jilmil और आज का हमारा sociology का टॉपिक है essence of religion in primitive as well as modern society. पिछले वीडियो में भी हमने इसके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा था कि किस तरह का रिलीजियस जो durkheim ने अपनी बुक जो है रिलीजन के बारे में जिसमें उन्होंने अपने व्यूज़ रखे थे, उसके बारे में किस तरह से उन्होंने रिलीजन के बारे में दर्शाया था, क्या होना चाहिए रिलीजन, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होना चाहिए, और उसके बाद उन्होंने रिलीजन को सोसाइटी के साथ कंपेयर किया था। तो इस तरह से जिन्होंने भी पिछला वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिए कि ये दो वीडियोस जो है वो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर होने वाले हैं। सो, आज का हमारा मेंस का सवाल है, according to Durkheim the essence of religion in modern society is the same as that of the religion in primitive society, comment. ठीक है जी, तो modern society में जो रिलीजियस एसेंस है वो primitive society के साथ मिलता जुलता है, इसको अपना ओपिनियन डाल देने को बोला है। ठीक है जी, तो जैसे मैंने पिछले वीडियो में भी इस बुक के बारे में बहुत ज़्यादा जिक्र किया था, that elementary form of religious life, one of the most famous book of Durkheim, जिसमें उन्होंने रिलीजन के बारे में, रिलीजियस कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में काफ़ी you know दिलचस्प चर्चा की है। सो इंट्रोडक्शन में हम लोग इस बुक के बारे में थोड़ा बहुत लिखेंगे। इंट्रोडक्शन जो हमारा पिछला वाला वीडियो है उसमें से ही आप लिख सकते हो, दोनों इंट्रोडक्शन सिमिलर होने में, मतलब आप दोनों सेम ही लिख सकते हो, कोई वैसा नहीं है। तो इंट्रोडक्शन मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगी। तो उसके बाद durkheim ने रिलीजन का डेफिनेशन दिया है, ये भी मैंने उस वीडियो में एक्सप्लेन किया है कि according to Durkheim a religion is a system of unified system of beliefs and practices relative to sacred things, that is to say, things set apart and forbidden. Religion क्या है? कुछ चीज़ों को हम लोग सेक्रेड मानते हैं और उन चीज़ों को हम लोग नॉर्मल चीज़ों से ऊंचे स्तर पे स्तर, मतलब ऊंचे स्तर पे रखते हैं। ठीक है जी। फॉर एग्जांपल हिंदू धर्म में भगवत गीता। भगवत गीता क्या है? एक बुक ही है जिसमें श्री कृष्ण ने अपने जो है ओपिनियंस डाले थे, कर्म योग धर्म योग रखे थे, लेकिन उसको हिंदू धर्म में बहुत ज़्यादा ऊंचा मान्यता दी गई है। इनफैक्ट कोर्ट में भी आप हाथ गीता पे हाथ रख के कसम खिलाया जाता है कि मैं जो भी कहूँगा सच कहूँगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा। तो इस तरह से इतनी ज़्यादा इसको मतलब ऊपर रखा गया है कंपेयर टू अदर बुक्स। ठीक है, तो वही रिलीजन है अकॉर्डिंग टू durkheim. durkheim के हिसाब से रिलीजन जो है यूनिफाइड सिस्टम ऑफ बिलीफ्स है, जहाँ पे दो स्पेसिफिक चीज़ें हैं, एक है सेक्रेड, एक, एक है प्रोफेन, जिसके बारे में हमने पढ़ा था और आगे पढ़ेंगे।
सो durkheim ने अपने बुक के स्टार्टिंग में कुछ और चीज़ों के बारे में भी मेंशन किया है जिनको उन्होंने कॉन्ट्रडिक्ट किया है। That is कुछ और बिलीफ सिस्टम के बारे में। एक है एनिमिज्म एंड दूसरा है naturalism. So there were two interpretation contrary to Durkheim regarding religion. So Durkheim ने जो रिलीजियस बिलीफ का मतलब रिलीजियस का एक व्यू रखा था, एक विचार रखा था, उसको कॉन्ट्रडिक्ट करते हुए दो इंटरप्रिटेशंस और थे। एक थे एनिमिज्म, दूसरा था नेचुरिज्म उस टाइम पे, ठीक है। वो दोनों के जो थॉट प्रोसेस थे, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स थे, वो काफ़ी डिफरेंट थे। कैसे डिफरेंट थे वो भी हम लोग पढ़ेंगे। अगर 150 वर्ड्स का क्वेश्चन आएगा तो सिर्फ आपको नाम मेंशन करना है एनिमिज्म और नेचुरिज्म, और लेकिन अगर उससे ज़्यादा मार्क्स आएंगे तो आपको एक एक लाइन उसके बारे में लिखना है, ठीक है जी। durkheim ने इन दोनों इंटरप्रिटेशंस को कॉन्ट्रडिक्ट या रिफ्यूट किया था अपनी बुक के फर्स्ट पार्ट में। एनिमिज्म और नेचुरिज्म, इन दोनों को durkheim ने बोला मैं नहीं मानता, ये डो, ये होता ही नहीं है, ऐसा होता ही नहीं, रिलीजन ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो durkheim ने अपनी बुक के फर्स्ट पार्ट में ऐसा बोला था। जैसे कि यहाँ पे ये है एनिमिज्म, तो इन दोनों के बारे में थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं कि क्या है एनिमिज्म। तो the theory of animism is the work of E B Tylor and may be found in his Primitive Culture, first published in 1871. तो एनिमिज्म के साथ जो टेलर है, ई बी टेलर, उनको primitive कल्चर, उन्होंने इस पे बहुत रिसर्च किया था और उन्होंने इस चीज़ को बहुत प्रमोट किया था, एनिमिज्म को। According to Tylor, animism is essentially a belief in the spirit of the dead. Tylor argued that early man had a need to explain dreams, shadows, hallucinations, sleep and death. तो ये अर्ली मैन में भी नहीं, ये कई कई ट्राइब्स में होता है, ये शमानिज्म में होता है। लोग क्या करता है, एक हर्ब होता है स्पेसिफिकली आया हाउसा करके, या फिर कोई तो मेडिटेशन करके या फिर कुछ भी करके एक ट्रांस स्टेट में चला जाता है, जिसके बाद क्या होता है, जो अर्ली मतलब शमान्स होते हैं, जो ट्रेडिशनल शमान्स होते हैं, वो कहा जाता है कि स्पिरिट वर्ल्ड से जो स्पिरिट्स होते हैं वो उनको तक आते, उनको मतलब हील करते हैं, जो पेशेंट होते हैं उनको हील करते हैं। आप लोग यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो how शमान्स हील। तो शमान्स जो होते हैं वो एक तरह से ट्रांस स्टेट में चले जाते हैं, जाके जो स्पिरिट आती, स्पिरिट उनकी बॉडी में आ जाती है, spirit of the dead ancestors उनकी बॉडी में आ जाती है एंड फिर वो किसी पेशेंट्स को and all kind of things को हील करती है। ऐसा ट्रेडिशनल जो नेटिव अमेरिकन शमान्स होते थे वो ऐसा करते थे। एक हर्ब होता है आया हाउसा, वो उधर ही उगता है, उसको खा के एक तरह से हेलोसिनेशन का होता है, जिससे वो एक दो तीन दिनों तक जो है हेलोसिनेटेड स्टेट में आते हैं और उस तरह उस दौरान जो है वो ट्रांस स्टेट में चले जाते हैं, ठीक है। खैर ये तो स्पिरिचुअल बात है, लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ। <laughs> तो ये कई कई तरह से शमानिज्म को you know resemble या रेप्लिकेट करता है एनिमिज्म।
एनिमिज्म मतलब क्या होता है कि इंसान अगर मतलब ट्रांस स्टेट में होता है या हेलुसिनेशन होता है तो उसको ड्रीम्स आती है, स्पिरिट्स मतलब पोजेस्ड जैसा भी होता है, तो उस तरह से मतलब कोई रियलिस्टिक ऑब्जेक्ट नहीं, मतलब उसी को भगवान माना जाता है। आप लोग यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो नेटिव अमेरिकन शमन्स जो होते हैं वो किस तरह से शमन्स की बॉडी उन पे आती है, मतलब स्पिरिट्स उनमें आती है और किस तरह से वो हील करती है। जब स्पिरिट आती है तब वो कपड़ा जो है वो मतलब ढक दिया जाता है एंड ड्रम्स होती है, shamanic drums. It's very interesting. Animism connect with the spirit in the trance state of mind. ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है, just for the purpose of explanation मैंने लिखा है कि किस तरह से मतलब आप सो रहे हो एंड आपने हेलुसिनेशन स्टेट में ये ड्रीम किया कि you know you are having a dinner in a five star hotel, lavish dinner, if you're having a date with your dream boy or your crush or whatever it is. So uh, you are sitting in the comfort of your room, but hallucination state mein you are in with your crush, okay, and your crush is you know uh, hugging you या cuddling with you या kissing you. जब आप अपनी आंखें खोलती हो, you are getting marks on your body. तो ऐसा लग रहा था कि आप अरे मैं तो यहाँ से गया ही नहीं, कि बॉडी पे कैसे आ गए। तो इस तरह का आप इमेजिन कर लो कि इस तरह के सीन मतलब in the trance state you are travelling, this is called astral travel. तो ये सब इतना स्पिरिचुअलिटी लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं एकदम डीप चली जाती हूँ तो मैं कुछ भी बोल देती हूँ, तो एकदम स्पिरिचुअल, तो ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप बस एनिमिज्म जो है वो टेलर ने प्रमोट किया था in his book primitive culture. Animism क्या है उसके बारे में एक लाइन कर लीजिएगा। एनिमिज्म के अकॉर्डिंग जो चीज़ें होती है, चाहे वो एनिमेट हो या इनएनिमेट हो, उनमें कॉन्शियसनेस होता है। हर चीज़ में ये जान होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल कोई एनिमल हो वो स्पिरिट एनिमल होता है, कोई आउल हो उसमें किसी की आत्मा होती है। <laughs> तो ऐसा चाहे कोई नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट हो उसको भी you know consciousness माना जाता है। तो एनिमिज्म में हर एनिमेट और इनएनिमेट ऑब्जेक्ट को कॉन्शियस माना जाता है, ठीक है जी। तो नेचुरलिज्म में नेचुरल फोर्सेस को प्रमोट या प्राधान्य दिया जाता है। नेचुरल फोर्सेस मतलब जैसे आप लोग हिंदू माइथोलॉजी में जानते होंगे, हम लोग वायु देवता, अग्नि देवता, लोहरी में हम लोग अग्नि देवता को पूजा करते हैं, ठीक है। फिर वा, वायु देवता, बारिश के देवता, फिर you know वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, नभ, हम हर एक पंच तत्वों को पूजा करते हैं, पंच तत्वों को जागृत करते हैं, पं, हमारी बॉडी में भी पंच तत्वों को बैलेंस करते हैं। स्पिरिचुअल प्रैक्टिस में भी हम लोग ग्राउंडिंग करते हैं ताकि हम लोग जो है हमारे चक्रास को ज़मीन से मतलब मदर अर्थ से कनेक्ट कर सके। तो इस तरह से हर धर्म में क्या होता है, नेचुरलिज्म में क्या होता है, नेचुरल फोर्सेस को you know supreme power दिया जाता है कि नेचुरल फोर्सेस के अकॉर्डिंग ही, मतलब नेचुरल फोर्सेस को ही भगवान माना जाता है। टू बी सिंपल, नेचुरलिज्म मतलब नेचर ही भगवान है, ठीक है। सो durkheim ने इन दोनों प्रिंसिपल्स को रिजेक्ट किया, इन दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स को, इन दोनों प्रोसेस को रिजेक्ट किया, सेइंग that हम नहीं मानते इसको। सो durkheim ने क्यों रिजेक्ट किया इन दोनों कॉन्सेप्ट को, एनिमिज्म और naturalism? Because first thing is क्योंकि ये दोनों कॉन्सेप्ट जो है सेक्रेड और प्रोफेन के कॉन्सेप्ट्स को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे थे, ना एनिमिज्म ना नेचुरिज्म, सेक्रेड और प्रोफेन। durkheim के अकॉर्डिंग जो चीज़ सेक्रेड और प्रोफेन के जो कॉन्सेप्ट है उसको एक्सप्लेन कर सकता है वही रिलीजन में आता है। लेकिन ये जो एनिमिज्म हो गया या नेचुरिज्म हो गया, ये सेक्रेड और प्रोफेन के कॉन्सेप्ट को क्लैरिफाई नहीं कर पा रहे थे। दूसरा रीज़न है because they tended to explain religion away by interpreting it as an illusion. तो ये दोनों जो प्रोसेस थे, चाहे वह एनिमिज्म हो या फिर नेचुरिज्म हो, इन्होंने एक इल्यूजनरी वर्ल्ड जो है बनाया हुआ था। ये रिलीजन को रियलिटी से अलग कर रहे थे। It was creating a kind of illusion. That is the reductionist folly. Moreover, to love spirits whose unreality one affirms or to love natural force transfigured merely by man's fear would make religion experience, religious experience a kind of collective hallucination. तो अगर आ, मतलब अगर कोई स्पिरिट को प्यार करे या स्पिरिट को श्रद्धा करे या फिर नेचुरल फोर्स जिसको हम लोग देख नहीं सकते ठीक से, मतलब it is like you know it is far away, जिस चीज़ जो टेंजिबल नहीं हो, अगर हम उस चीज़ को वर्शिप करें it will be a kind of hallucination. हम किसको वर्शिप करें? अगर सीक्रेट और प्रोफेन होता है तो कोई डेफिनाइट ऑब्जेक्ट होता है। For example the Bhagavad Gita, Hindu धर्म में आइडल्स आइडल वर्शिप होता है, मुसलमान धर्म में, क्रिश्चियन धर्म में जो बाइबल, जीसस क्राइस्ट, कुरान, ये सब होते हैं जिनको हम लोग पूजा करते हैं, जिनके जिनको जो जो पूरे लोग हैं उनको यूनाइट करते हैं। स्पिरिट्स जो होते हैं उनको हम देख नहीं सकते, नॉर्मल इंसान देख नहीं सकता, या फिर जो नेचुरल फोर्सेस है, you cannot see where is the air coming, मतलब you cannot directly see the air, okay, you can just feel it on your body, you cannot see, you know, uh, ऐसा डेफिनाइट फॉर्म नहीं है, टेंजिबल फॉर्म। तो इस तरह से uh, जो है it will be a kind of hallucination, ठीक है। तो इसीलिए it will take away human from reality, ये रियलिटी से काफ़ी दूर कर देगा इंसानों को, सोसाइटी को यूनाइट नहीं कर पाएगा। और इसीलिए durkheim ने एनिमिज्म और नेचुरलिज्म दोनों को रिजेक्ट कर दिया था।
रिजेक्ट किया तो खुद, अगर आप किसी चीज़ को रिजेक्ट करोगे तो अपना खुद का पॉइंट कि मैंने रिजेक्ट किया, ये है मेरा पॉइंट, ये तो गलत है, ये सही है, तो अपना पॉइंट तो रखना पड़ेगा ना। तो इस, इस रिजेक्ट करके उन्होंने अपना पॉइंट रखा था, the concept of sacred and profane. इसके बारे में मैंने डिटेल में एग्जाम्पल के साथ पिछला वीडियो में पढ़ाया है, आप लोग वही लिखिए वही पढ़िए, मतलब दोबारा से मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगी, वो वीडियो देखिए और वहाँ पे एक्सप्लेन एग्जाम्पल जो भी है वही आप लिख सकते हो सेक्रेड और प्रोफेन का। तो real religion according to Durkheim क्या है, जो सेक्रेड और प्रोफेन के इर्द गिर्द घूमता है। सेक्रेड और प्रोफेन जो है वो दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट है for their survival. For example भक्त है मतलब भगवान है, मतलब भक्त है तो भगवान है और भगवान है तो वाइस वर्सा। अगर भक्त ही नहीं होंगे तो भगवान कैसे भगवान होंगे, ठीक है। भगवान है मतलब भक्त है तभी तो भगवान है, और भगवान है यही सोच के भक्त जो है वो निश्चिंत है। अगर हम लोग प्रॉब्लम में होते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं, भगवान मेरी रक्षा करो, हे भगवान ये करो, हे भगवान वो करो। मैंने अपनी लाइफ के डिसीजन जो है ओम नमः शिवाय, मुश्किल से मुश्किल डिसीजन ओम नमः शिवाय करके आंखें बंद करके करा है एंड it worked. मतलब एक हिम्मत मिलती है, ठीक है। तो वैसे ही भगवान मतलब भक्त है तभी भगवान है, तो दोनों जो है एक दूसरे पे डिपेंडेंट है फॉर their survival. भक्त के बिना भगवान भी अधूरे हैं और भगवान के बिना भक्त भी अधूरे हैं। सो, इसके अलावा जो है सेक्रेड और प्रोफेन के अलावा durkheim ने तीन अदर कंडीशंस रखे हैं एज पर मतलब एक रिलीजन होने के लिए, एक रिलीजन को कैटेगराइज करने के लिए तीन और कंडीशंस जो है वो durkheim ने रखे हैं। First is religious belief, second is religious rites and third is church. इस ये बस नाम लिखने से ही हो जाएगा, आपको इतना एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, बस नाम लिखिए तो वही हो जाएगा, क्योंकि ये सब मैंने for the sake of explanation ही लिखा है कि तीन अदर कंडीशंस है जो रिलीजन को कैरेक्टराइज करती है, that is religious belief, religious rites and church. Church बोले तो एक सिंबलाइजेशन है जहाँ पे ये रिलीजियस बिलीफ्स और रिलीजियस राइट्स जो है वो यूनाइट होते हैं। लोग अपने you know church में क्या करते हैं, लोग यूनाइट होके प्रेयर्स करते हैं, you know सब लोग मिलजुल के प्रेयर्स करते हैं। मंदिर में क्या करते हैं, सत्संग में क्या करते हैं, यूनाइट होके धर्म की बात करते हैं, पॉजिटिविटी फैलाते हैं। तो this is just a symbolic representation. Church हो गया, मंदिर हो गया, मस्जिद हो गया, गुरुद्वारा हो गया, डजंट मीन कल्चर के हिसाब से होता है। General theory of religion according to Durkheim. तो durkheim ने दोनों जो कॉन्सेप्ट्स थे, एनिमिज्म और नेचुरिज्म, सो सॉरी, तो durkheim ने जो है एक सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ रिलीजन को प्राधान्य दिया, that was theory of totemism. Totemism क्या था ये भी मैंने पिछले वीडियो में डिटेल में डिस्कस किया था कि किस तरह से एक टोटेम या ऑब्जेक्ट को एक क्लान जो है वो चूज़ करता है, इस वो एक एम्बलेम की तरह काम करता है और वो क्लान के मेंबर्स जो है वो टोटेम देख के समझते हैं अरे ये हमारे बंदा है, ये हमारे क्लान का बंदा है, इसको कोई हाथ लगा के दिखाए दांत तोड़ देंगे, या फिर हमारे बंदा जो है हमारे क्लान का बंदा है वो you know, अ, मुसीबत में है, we need to save him और हर। तो ये टोटेम ही जो है वो लोगों को, ये मतलब क्लैन के बंदे को यूनाइट करता है, ठीक है जी। In the Australian tribes studied by Durkheim, the totem is represented in various ways. Each totem has its emblem. In almost all clans, there are objects, pieces of woods or polished stones which bear a figurative representative of the totem. तो टोटेम क्या है, बेसिकली इस तरह का वुडन ऑब्जेक्ट्स है जिसमें आँख मुंह बना होता है और ये जो है एक तरह से एम्बलेम का काम करती है। जो हमारे यहाँ पे झंडा होता है ना, वैसे टोटेम होता है, वो देख के समझ जाते हैं अरे ये वो क्लान है, वो कबीरा है। तो इस तरह से टोटेम जो है एक तरह से सिंबल का काम करता है। ये जनरली वुड से बना हुआ होता है। Ordinary objects which are referred to as churinga are transfigured one, uh, transfigured once they bear the emblem of the totem. Ordinary objects मतलब किसी ये, ये, ये आप देख सकते हो, ये वुडन एक नॉर्मल सा ऑब्जेक्ट है, इसको ट्रांसफिगर्ड मतलब इसको सीक्रेट बनाया जाता है, इसको इस बनाया जाता है कि इसमें भगवान है, इसमें थोड़ा बहुत डेकोरेशन कर दिया जाता है और उसी को सीक्रेट बनाया जाता है और वही जो क्लैन के मेंबर्स है उसको यूनाइट करता है। सो आ गए हम हमारे वीडियो के एंड में। तो जो आपको समझ में आया उसके ऊपर आप लिखिएगा कि क्या आपको समझ में आया, किस तरह से आपको समझ में आया। All the essential elements of religious thoughts and life ought to be found at least in the most primitive religion. हमारे जो नींव है, हमारी जो रूट्स है, it is found in the most primitive religion. Durkheim stated that the first attempt should be made to study religion in its simplest form. Religion को अपने सिंपलेस्ट फॉर्म में स्टडी करना चाहिए सबसे पहले। इसको एक एग्जांपल की तरह समझते हैं। जब आप मेडिटेशन करते हो तो डायरेक्टली आप कुंडलिनी नहीं सीख सकते। You have to start from simple breath work, simplest form. Simplest form क्या होता है? ब्रेथ वर्क, अपनी ब्रेथ को कंट्रोल करना, माइंड के क्लटर को बंद करना, माइंड को कंट्रोल करना, ट्रांसफॉर्म में जाना, उसके बाद चक्रास को बैलेंस करना, उसके बाद आप हायर लेवल ऑफ मेडिटेशन सीख सकते हो। ठीक उसी तरह से रिलीजन को एकदम सिंपलेस्ट फॉर्म से सीखना चाहिए अगर आपको असली रिलीजन को सीखना है तो।
Then it can be possible to go deeply into other, including the religion in advanced society. To see that totemism is the simplest religion implies an evolutionist concept of religious history. तो टोटेमिज्म को एक्सप्लेन करने का मतलब यह है कि ये सिंपलिस्टिक फॉर्म ऑफ रिलीजन है जो कि पहले के टाइम से चलता आ रहा है और अभी भी चलता आ रहा है कई कई जगह पे, और एक तरह से ये सोसाइटी को यूनाइट करता है। ठीक है, और भी सारे प्रथाएँ थी जो नहीं चली, लेकिन टोटेमिज्म जो है वो अभी भी चल रहा है और उसी का एक you know advance version अभी, अभी के प्रेजेंट सोसाइटी में चल रहा है। ठीक है जी, तो ये हमारे वीडियो का एंड। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे कुछ नए लेक्चर्स के साथ। Thank you.